बिहार में पूर्ण रूप से शराबबंदी होने के बावजूद पिछले कुछ दिनों से लॉकडाउन का फायदा उठाते हुए आए दिन शराब तस्करों द्वारा जिले में तस्करी की जा रही थी, जिस पर रोक लगाने को लेकर उत्पाद विभाग की टीम जिले के विभिन्न थाना क्षेत्रों में शराब कारोबारियों के खिलाफ लगातार कार्रवाई कर रही है, जिससे शराब कारोबारियों के बीच एक भय का माहौल बना हुआ है। इसी कड़ी में उत्पाद विभाग को मिली गुप्त सूचना के आधार पर अलग अलग टीम बनाकर मीनापुर, बोचहा और तुर्की थाना क्षेत्र में छापेमारी की गई। मामले की जानकारी देते हुए उत्पाद इंस्पेक्टर अभिनव कुमार ने बताया कि जिले के सिवाईपट्टी थाना क्षेत्र से उनहत्तर, बोचहा थाना क्षेत्र से 80 और तुर्की ओपी क्षेत्र से सात कार्टन विदेशी शराब बरामद किए गए हैं, जिसकी कीमत पाँच से दस लाख रुपए बताई जा रही है। तो वहीं अभियुक्त मौके से भागने में सफल रहा। उत्पाद अधिनियम के अनुसार कारोबारियों की गिरफ्तारी के लिए छापेमारी।
पिछले कुछ समय से लॉकडाउन का फ़ायदा उठा करके शराब कारोबारी एक्टिव हो गए हैं, इस टाइप की सूचना थी। तो इसी सूचना को पर पैनी नज़र रखते हुए ज़िले के विभिन्न क्षेत्रों में गश्ती एवं छापामारी को बढ़ाया गया। इसी दौरान अलग अलग क्षेत्रों से सूचना प्राप्त हुई, जिसमें सिवाईपट्टी थाना क्षेत्र के पैगमपुर पैगम्बरपुर गाँव से 69 कार्टन विदेशी शराब बरामद किया गया। उस गाँव के तीन अलग अलग हिस्सों में छापेमारी की गई और जो अभियुक्त हैं वो तो घटनास्थल से भागने में सफल रहे, पर वो काफ़ी दूर दराज का इलाका एवं शराब माफियाओं के कार्य करने हेतु बहुत सुगम था और वहाँ पर कार्रवाई की गई। इसके अलावा तुर्की ओपी क्षेत्र के श्रीपुर श्रीपुर गाँव में एक फूलों का खेत था। उस फूलों के खेत में बोरे में भर भर के बारह कार्टन विदेशी शराब बरामद किया गया। इसके अलावा बोचहा थाना क्षेत्र के चौमुख गाँव में एक सूचना प्राप्त हुई थी कि एक व्यक्ति जिसका नाम ननकू है, जो गाँव में ननकू कहलाता है, वो अपने घर के पीछे शराब की खेप को अनलोड कर डिलीवरी कर रहा है। तो उसी सूचना पर उस दलबल के साथ उस गाँव में पहुँचा गया और छापेमारी की गई और 80 कार्टन विदेशी शराब बरामद किया गया।
टोटल इधर पिछले पिछले दो दिनों में कितने शराब पकड़ी गई?
दो दिनों में कुल एक सौ इकसठ कार्टन विदेशी शराब बरामद की गई है और जिसकी मात्रा लीटर्स में 1400 लीटर है।
तकरीबन कितना रेट होना चाहिए इस शराब का?
शराब का रेट पाँच से दस लाख के बीच होना चाहिए।
गिरफ्तार।
वगैरह?
गिरफ्तारी अब जो लोग संलिप्त हैं उनका नाम पता चल गया है, उनके ऊपर एफआईआर दर्ज किया गया है और वो कहाँ छिपे हैं इसकी जानकारी इकट्ठा की जा रही है और निरंतर छापेमारी की जा रही है।
कितनी चुनौतीपूर्ण होती है छापेमारी स्थानीय थाना भी रहता है?
शराब माफिया हमेशा ताक में रहते हैं कि उनको मौका मिले और ये अवैध कारोबार कर सकें और इस पर निरंतर उत्पाद विभाग मुजफ्फरपुर द्वारा ध्यान दिया जा रहा है और उनके जो सुरक्षित ठिकाने हैं उनको तलाश करके वहाँ पर निरंतर छापेमारी की जा रही है और कठिन है पर ये चुनौतीपूर्ण कार्य को करना हमारी जिम्मेवारी है और इसे बहुत ही सफलतापूर्वक हम करने में सफल हो रहे हैं।
जिले के अंदर किस तरीके से?
अलग अलग माध्यम है, मोस्टली ये रात्रि का समय का चुनाव करते हैं। रात्रि में ट्रक से या छोटी गाड़ियों से ये शराब की खेप को छिपा करके लाते हैं और जो दूर दराज के क्षेत्र होते हैं जहाँ पर रात को अमूमन सुनसान होता है वैसी जगहों पर ये खेप खाली करते हैं और जो भी छोटे मोटे विक्रेता हैं इनको सप्लाई करते हैं और फिर वहाँ से ये कारोबार चलता है।